दिखे आज लगबख 65 राज्यसभा के सांसदों ने मनीपूर पे चर्चा का नोटिस दिया और ये का एक लंबी और एक विस्तार से मनीपूर पे चर्चा सदन के भीतर हो अगर सद्दापक्ष ये चाता है कि मनीपूर पे चर्चा हो और अगर सद्दापक्ष चर्चा कराने के लिए प्रतिबद है तो उन 65 नोटिस में से कोई एक भी नोटिस पे अपनी स्विकृति दे दीजे और चर्चा शुरू हो जाएगी केवल सदन में आकर ये चिलाने से कि हम चर्चा चाते हैं चर्चा नहीं होगी 65 नोटिस शायद आज तक भारत के संसधी इतिहास में राज्यसभा के इतिहास में 1952 से लेकर आज तक पहली बार इतनी बड़ी संख्यान में सांसदों ने 267 का नोटिस दर्च करकर का कि हमारे देश का एक अभिन अंग हमारा एक बहुत ही महत्वपून बॉर्डर स्टेट मनीपूर जल रहा है मनीपूर के विशे में चर्चा हो लेकिन सरकार ये चर्चा नहीं चाहते हैं मौनसून का सत्र 20 जुलाई 2023 को शुरू हुआ था आज 31 जुलाई 2023 है 11 दिन हो गए 11 दिन में क बाकी के वर्किंग डेज बच जाते हैं और उसमें लेजिस्लेटिव काम हो जाते हैं हम भी चाहते हैं कि सदन चले और आज मुझे याद आता है उस समय के लीडर आफ अपोजिशन अरुन जेटली जी और उस समय की नेता विपक्ष सुश्मा स्वराज जी लोकसबा की उनके कथन की याद आती है कि कभी कभी सदन में विपक्ष की आवास सुनवाए जाने के लिए अगर आपको अपनी आवास बुलंद करनी पड़े तो उससे लोगतंतर मजबूत होता है लोगतंतर कमजोर नहीं होता और आज उसी कथन का हवाला देते होए हम चेर्मेंट साब से सवापती जी से हाच जोड़कर विनिती करना चाहेंगे कि मनिपूर के विशे पे चर्चा हो और जब जब एक विस्तार से लंबी चर्चा होती है संसदी कन्वेंशन ये कहता है कि देश के प्रदान मंत्री जी आकर उस वहस में हिस्सा लेते हैं जैसा कि अभी बताया गया देश के कई प्रदान मंत्री सदन के भीतर आकर इस लिशे पे जब भी रूल 267 के हिसाब से बहस हुई है सदन के भीतर आकर उन्होंने अपना वक् इसलिए हम चाहेंगे कि as head of the government, honorable prime minister भी परलिमेंट में आए, दोनों मेंसे जो सदन उने पसंद है, लोगसभा पसंद है तो लोगसभा, राज्यसभा पसंद है तो राज्यसभा, दोनों मेंसे किसी भी सदन में आकर मनीपूर पे अपनी बात रखें और सरकार क्या कदब उठा कर दो, जो मेंगा पस्द करता। इसद बात इसे कर दो रह चारते हैं आकर राज्यसभा पसंद कि अ